दोस्तों 2 दिन पहले रात के 10:30 बजे मेरी दाहिनी पॉकेट में अचानक फोन वाइब्रेट करने लगता है। पर जैसे ही मैंने पॉकेट में हाथ मारा तो मैंने देखा मेरी जेब में तो फोन था ही नहीं। तो मेरे दिमाग में यह सवाल आया कि फोन तो मेरे हाथ में पकड़ा हुआ है, फिर मेरे जेब में वो क्या चीज थी जो वाइब्रेट कर रही थी? और मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे फोन आ रहा है और मेरा दाहिना पॉकेट वाइब्रेट कर रहा है। दोस्तों यह घटना आप में से लगभग सभी लोगों के साथ हुई होगी कि आपको अचानक से लगता है कि यार वाइब्रेट हो रहा है, शायद फोन आया होगा, बट हाथ लगाते हो तो कुछ भी नहीं। फिर उसके बाद मैंने इस पर रिसर्च करनी शुरू कर दी, पर इसको जानने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। दोस्तों अब मैं आपको एक फोन नंबर बताने वाला हूं, +1 828 756 0109। इस नंबर के बारे में भी आपको बताता हूं, पर पहले ही सबको वार्न करना चाहता हूं, इस नंबर पर कॉल मत करना, वो काम हमारा है। मैं आपको पहले ही बता दूं, यह मैं नहीं कह रहा, ऐसा लोग कहते हैं कि ये नंबर शैतान का नंबर है। खैर शैतान का भी नंबर बताते हैं, उससे पहले खाली जेब में जो फोन वाइब्रेट होता है उसकी बात पर आते हैं। दोस्तों सोचो आप बहुत ही कंसंट्रेशन से काम कर रहे हो और अचानक आप नोटिस करते हो कि आपकी जेब में फोन वाइब्रेट हो रहा है, और फिर आप जैसे ही जेब में हाथ डालते हो तो आप देखते हो कि आपकी जेब में तो फोन है ही नहीं, वो तो आपके सामने पड़ा है। आप में से पक्का 50 या 60% लोगों के साथ ये हुआ ही होगा, लिखवा के ले लो। अब पॉइंट पर आते हैं। दोस्तों अगर आपकी जेब में फोन वाइब्रेट नहीं हुआ तो वो कौन सी चीज थी जो वाइब्रेट कर रही थी? दोस्तों इसे कहते हैं phantom vibration syndrome. दोस्तों ये हमारे दिमाग की फैंटास्टिक एबिलिटी है, पैटर्न्स को ध्यान में रखना और उसी के हिसाब से सजेशंस देना। फॉर एग्जाम्पल आपने कभी देखा होगा कि क्लाउड्स में या पत्थरों में कुछ ऐसी शेप्स होती हैं जिसको हमारा दिमाग कुछ फैमिलियर चीज समझता है। मतलब कहीं ना कहीं कुछ भी देख ले उसमें मॉडिफिकेशन कर ही देता है, चाहे उसके सामने कुछ भी हो वो उसका मैप अपने दिमाग में तैयार कर लेता है। जैसे कि ये मंगल ग्रह में एक गड्ढा आपको स्माइली फेस लग सकता है, नीले आसमान में बादलों में आपको भालू और सुअर नजर आ सकते हैं। दोस्तों हमारा दिमाग एनवायरनमेंट में ऐसे पैटर्न्स स्कैन करता ही रहता है और साइंटिस्ट का कहना है कि phantom vibration syndrome कुछ ऐसा ही होता है। जब कपड़ा स्किन पर रगड़ खाता है या हमारे मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो हमारा दिमाग जाने अनजाने में गलती से उसे वाइब्रेटिंग फोन समझने लगता है, क्योंकि हमारे दिमाग ने इसका पैटर्न सीख रखा है कि जब भी vibration उस पॉकेट के आसपास होगी तो इसका मतलब हमें कॉल या कोई एसएमएस आया है। यह बिल्कुल वैसा ही है जैसे चश्मा लगाने वालों को चश्मा उतारने के बाद भी ऐसा लगता रहता है कि उन्होंने चश्मा पहन रखा है। रिसेंट स्टडी में यह पता चला है कि 90% कॉलेज स्टूडेंट्स को phantom vibration syndrome होता ही है। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा खास होने वाली है। आज आपको ऐसी ऐसी बातें पता चलने वाली है जिन्हें सुनकर आप भी हिल जाओगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि इस एपिसोड का नाम है हेलो व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है Amritpal Singh and you are watching Badmash icon.
क्या बात है।
तो ज्यादा टाइम का चुतिया ना करते हुए चल गुरु हो जा शुरू।
दोस्तों अब जो मैं आपको बात बताने वाला हूं वो थोड़ी सी डरा देने वाली है, ध्यान से सुनना। दोस्तों क्या आपको पता है कि इस दुनिया में एक बहुत ही डेंजरस, खतरनाक केमिकल कंपाउंड है जिसे कहते हैं डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड। यह ओडरलेस, टेस्टलेस और कलरलेस होता है, कोई रंग नहीं होता इसका और ना ही कोई स्वाद होता है। केमिस्ट्री वाले स्टूडेंट्स तो समझ ही गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूं। हमारी प्रदूषित नदियां, झीलें, इनमें यह बहुत ही अधिक मात्रा में पाया जाता है और डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड हमारे फेफड़ों में जाने से इंसान की मौत हो जाती है। इसके बावजूद इसे बहुत ही ज्यादा क्वांटिटी में बेचा जा रहा है और लोग इसे आसानी से खरीद सकते हैं। हर सिटी, हर हॉस्पिटल, हर स्कूल और हर घर में यह पाया जाता है। और क्योंकि यह डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड धरती पर बहुत ही अधिक मात्रा में है तो साइंटिस्ट ने यह भी पता लगाया कि यह इंसान के शरीर में भी पाया जाता है। हमारी 60% बॉडी इसी से बनी है। <clears throat> और डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड को आसान सी भाषा में, सिंपल भाषा में कहा जाता है पानी, वाटर, H2O। Guys किस किस को नहीं पता था कि डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड पानी होता है? दोस्तों पानी के इस नाम, मतलब डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड की वजह से, मतलब इस नाम की वजह से काफी कंफ्यूजन पैदा हो गई थी, काफी भ्रम। यूएस के कैलिफोर्निया के सिटी ऑफिशियल्स को जब डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड की इतनी खतरनाक प्रॉपर्टी जब बताई तो डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड पर बैन लगाने के लिए भी विचार होने लगे। बस बैन कर ही दिया था कि एंड मोमेंट पर किसी पढ़े लिखे बंदे ने वहां की गवर्नमेंट को बताया कि सालों डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड पानी होता है, अब क्या उसे पीना भी छोड़ दें। न्यूजीलैंड में भी एक ऐसा ही केस सामने आया जब डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड की एक अफवाह उड़ गई थी तो वहां के एक हेल्थ एसोसिएशन मेंबर ने बकायदा लेटर लिखा कि मेरे इलाके में एक बंदा डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड को बैन करने की मांग कर रहा है, क्या हमें इस ड्रग को बैन करना चाहिए? मतलब पार्लियामेंट तक पहुंच गई बात। तो पार्लियामेंट से जवाब आया कि अबे ओ झंडू, डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड पानी होता है, कहां से बढ़ गया है? देख लो आज के जमाने का हाल, गूगल पर एक सर्च भी नहीं कर सकते लोग। वैसे ही जैसे आजकल व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में जो आता है लोग सच मानकर बैठ जाते हैं। अब थोड़ी अकल लगा लिया करो। इसलिए कहते हैं कि हमें थोड़ी थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। अब cryptocurrency को ही ले लो, लोगों को पता नहीं है तो इन्वेस्टमेंट क्या करेंगे। इसलिए CoinDCX लेकर आया है DCX learn, जिसमें आपको cryptocurrency के रिगार्डिंग सारी नॉलेज मिलेगी। यही नहीं, आप CoinDCX के थ्रू बिटकॉइन में इन्वेस्ट भी कर सकते हो, क्योंकि यह है इंडिया की largest and safest crypto exchange. इनकी CoinDCX Go app है इंडिया की सिंपलेस्ट बिटकॉइन ऐप। सिंपल भी, इजी भी, आसानी से आप cryptocurrency खरीद या बेच सकते हो। करना क्या है, डाउनलोड करो, KYC करो और बैंक अकाउंट लिंक करो, है ना, हैसल फ्री और मिनिमम रिस्क भी, because you can start investing in cryptocurrency with just 10 rupees. हजारों लगाने की जरूरत नहीं है। डिपॉजिट और विड्रॉ करो एनी टाइम 24/7। CoinDCX Go में यूजर्स के फंड सेफ एंड सिक्योर है और BitGo ने इंश्योर्ड किया है। मैं कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइजर नहीं हूं, आप सोच समझ के अपने रिस्क के अकॉर्डिंग cryptocurrency में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो डाउनलोड करो इंडिया का simplest bitcoin app CoinDCX Go और इस कोड को यूज करने पर आपको 100 रुपए का बिटकॉइन बिल्कुल फ्री मिलेगा। All links are in the description.
गाइस, अब जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूं ना, उसको सुनने के लिए आप आराम से बैठ जाओ। खैर वो तो बैठे ही होंगे, लेकिन मेरी बात पर कॉन्सेंट्रेट करना। दोस्तों, क्या आपको पता है कि पार्किंसंस नाम की एक बीमारी होती है जिसमें लोगों को चलने, बोलने और सोने में परेशानी होती है और इसका कोई भी इलाज नहीं है और इसको टेस्ट करने का भी कोई तरीका नहीं है। ना तो आप ठीक हो सकते हैं और ना ही इसे टेस्ट करवा सकते हैं। जब यह बीमारी हमें हो जाती है तो उसके बाद ही हमें पता चलता है कि हमें पार्किंसंस बीमारी हो गई है। पर यूके में रहने वाली एक औरत, ध्यान से सुनना, जिसका नाम है जॉय मिलन, वो इस बीमारी को सूंघ के डिटेक्ट कर लेती है स्मेल के थ्रू, किस बंदे को यह डिजीज है और किसको नहीं। और जॉय के इस क्लेम को वेरीफाई करने के लिए एक रिसर्चर्स की टीम ने 12 जानों को हायर किया। उनमें से 6 को पार्किंसंस डिजीज थी और 6 को नहीं। उन 12 जानों को एक टी शर्ट पहनने को कहा गया, वो भी पूरे एक दिन के लिए, जिसके बाद उन टी शर्ट्स को जॉय के पास भेजा गया कि अब बताओ किसको किसको यह बीमारी है। दोस्तों, जॉय ने 12 में से 11 जानों का बिल्कुल सही बताया कि इन्हें वो बीमारी है और इन्हें नहीं। पर यहां पर आता है कहानी में एक ट्विस्ट। जॉय ने 6 जिनको वो बीमारी थी वो तो बिल्कुल सही बताया, लेकिन उसने ये भी दावा किया कि जो 6 जाने बचे हुए थे उनमें से भी एक जाने को पार्किंसन बीमारी है। पर रिसर्चर्स ने सोचा कि जोए गलत होगी, लेकिन 8 महीने बाद उस बंदे ने रिसर्चर्स को बताया जिसको जोए ने कहा था कि इसको यह बीमारी है, वो बंदा रिसर्चर्स के पास जाकर कहता है कि मुझे अब पार्किंसंस हो चुका है, वो बीमारी हो चुकी है, जिसे सुनकर रिसर्चर्स के रोंगटे खड़े हो गए। तो टेक्निकली जॉय मिलन ने 100% सही जवाब दिया था। मैं ये इमेजिन भी नहीं कर पा रहा हूं कि उसके पास ऐसी शक्तियां कहां से आई बीमारियों को डिटेक्ट करने की। दोस्तों, सन 1993 से लेकर 2009 तक एक अज्ञात औरत का डीएनए 40 से भी ज्यादा क्राइम सीन्स पर पाया गया, जो कि अलग अलग देशों में जर्मनी, ऑस्ट्रिया और फ्रांस में हुए थे। पर क्राइम सीन पर जो डीएनए पुलिस को मिलता था वो बिल्कुल सेम एक ही औरत का। कुछ केसेस रॉबरी के थे, कुछ गैंग्स फाइट के और मर्डर्स के भी थे, वो भी 6 लोगों से जुड़े हुए हैं। मतलब 6 लोगों की जहां मौत हुई थी वहां पर भी उसका डीएनए पाया गया। आखिर वो औरत थी कौन? मतलब तलाश हो रही थी एक फीमेल सीरियल किलर की, जो कि बहुत ही खतरनाक थी। 2007 में जर्मनी की हेलब्रॉन सिटी में एक पुलिस ऑफिसर को गोली मारकर उसकी हत्या कर दी गई। लेकिन हैरानगी वाली बात तो यह थी, फिर से सेम उसी औरत का डीएनए क्राइम सीन से मिला, जिसके बाद उस औरत पर 3 लाख यूरो का इनाम भी रखा गया। अगर कोई भी उसके बारे में डिटेल्स देता है तो ये ले पैसा। पर फिर भी कुछ हाथ नहीं लगा। फिर आया मार्च 2009, आखिरकार उस औरत का पता चल ही गया और इस केस को बंद कर दिया गया और उस औरत को सजा भी नहीं हुई। उसे सजा क्यों नहीं हुई? क्योंकि, अरे मैं बताता हूँ, क्योंकि वो डीएनए कॉटन बड बनाने वाली एक फैक्ट्री में काम करने वाली एक औरत का था। मतलब पुलिस की फोरेंसिक टीम डीएनए चेक करने के लिए जो कॉटन बड यूज कर रही थी उसी में साला घपला हुआ था पहले से ही। वो कॉटन इस औरत के डीएनए से पहले से ही कंटेमिनेट था। मतलब 16 साल पुलिस वाले धक्के खाते रहे, उस डीएनए को ढूंढते रहे, जिस औरत की तलाश करते रहे, फलाना ढिमकाना जो भी, एक ऐसे सीरियल किलर को ढूंढते रहे जो असलियत में एग्जिस्ट ही नहीं करता था। अब बात करते हैं उस खतरनाक नंबर की, शैतान का नंबर +1 828 756 0109, जिसे लोग कहते हैं कि ये नंबर शैतान का नंबर है। दोस्तों, इस नंबर पर कॉल करने पर आपको एक रिकॉर्डिंग सुनने को मिलेगी जिसमें एक आदमी बहुत ही डेस्परेटली एक मैसेज दे रहा है, लेकिन जो पहली आवाज आप सुनोगे वो कुछ ऐसी है।
0 1 1 0 0 1 0 0 1 1 0 0 1 0 1 0 1 1 0 0 0 0 1 0 1.
इसे सुनने के बाद मोस्ट लाइकली आप अपने फोन को अपने कानों से दूर ही कर लोगे। इन आवाजों के जस्ट बाद वो बंदा डरा सा सहमा हुआ जल्दी जल्दी 1010101 बाइनरी कोड बोलने लगता है। बोलते बोलते उसकी सांस फूलने लग जाती है, लेकिन फिर भी वो लगातार कोड बोलता ही जाता है, बोलता ही जाता है, और फिर एक मॉन्स्टर sound के साथ रिकॉर्डिंग बंद हो जाती है और कॉल डिस्कनेक्ट हो जाती है।
0 1 0 0 0.
पर हैरान कर देने वाली बात तो यह है कि जब उस बंदे के द्वारा बोले गए बाइनरी कोड को डिकोड किया गया तो इसे डिकोड करने के बाद जो शब्द आता है वो है DEATH, death, यानी कि मौत। कुछ लोगों का कहना है कि ये नंबर लूसीफर का नंबर है। ये वाला लूसीफर नहीं, शैतान का। अगर इसकी और डिटेल में जाएं तो लोगों का यह भी कहना है कि ये नंबर धरती से सीधा नर्क के साथ कनेक्टेड है। Who knows, किसे पता। खैर, मैं कोई ऐसा कोई भी क्लेम नहीं करना चाहता हूं यहाँ पे, कुछ भी हो सकता है या कोई अफवाह। खैर, अगर आपके पास इंडिया की सिम कार्ड है तो इस पर कॉल मत करना क्योंकि ये यूएस का नंबर है, पैसे घट जाएंगे। +91 की जगह +1 लगाना है, बट मत लगाना। पहली बात तो कॉल ही क्यों करना, हो सकता है हमारी पर्सनल इंफॉर्मेशन लीक हो जाए। तो दोस्तों, अब वक्त है आज के सवाल का। अब मैं आपसे एक ऐसा सवाल पूछने वाला हूं जिसका जवाब सिर्फ जीनियस बंदे ही दे पाएंगे। तो आ जाओ जीनियस बंदों, पर सवाल पूछने से पहले आज का लाइक एम रख लेते हैं। गाइस, आज का लाइक एम है 1,50,000 लाइक्स, 1.5 लाख लाइक। मुझे यहां पर पूरा विश्वास है कि आप कर दोगे, तो ठोको लाइक। खैर, हमने यही सोचा था कि इन 1-2 महीने में हमारे 33 लाख सब्सक्राइबर्स पूरे हो जाएंगे। बाय the way होने वाले हैं पर हो नहीं पा रहे हैं। खैर, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो यार जल्दी से जल्दी 33 लाख सब्सक्राइबर पहुंचा दे यार। बट मुझे लगता नहीं है कि हो पाएंगे इन 1-2 महीने के अंदर। Let's see. तो दोस्तों, ये रहा आज का एक रहस्यमय सवाल। आ जाओ जीनियस बंदे। एक बंदा बाथरूम में गया, उसने अपनी गन निकाली और अपनी आंखों के बीचों बीच गोली मार ली, लेकिन फिर भी उसके सर में से कोई भी खून नहीं निकला और वह सही सलामत बाहर भी आ गया। तो मुझे यह बताओ, उसके पास ऐसी कौन सी सुपर पावर्स थी जिसकी वजह से वो मरा नहीं? यही है आज का आसान सा सवाल। इस सवाल का जवाब सिर्फ जीनियस बंदे ही बता पाएंगे और उन्हीं को यह आसान लग रहा होगा। अगर इस सवाल का जवाब नहीं पता है तो इंस्टाग्राम पर मैंने वीडियो डाल रखी है, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा इंस्टाग्राम का, उस पर क्लिक कीजिए और आराम से वीडियो देखिए उत्तर के साथ। जैसे ही आप उसका उत्तर देखोगे तो सच बता रहा हूं आपके भी तोते उड़ जाएंगे। आपने ऐसा जवाब ना तो कभी सुना होगा ना देखा होगा। जाइए इंस्टाग्राम पर, यह रहा user name Amritpal Singh BWT। Video अच्छी लगी तो शेयर ठोको और आज का लाइक तो मैंने मांग लिया तो ठोको लाइक, और बोरिंग जिंदगी से छुटकारा पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले टल्ली भी दबा लें ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको मिल जाए, क्योंकि जो भी है सिर्फ यही है और कहीं नहीं। तो फिर से मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में महाकाल के आशीर्वाद से। तो बिना गाली दिए ओके बाय।